नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Bhakti Sagar में। आज हम एक बहुत ही पावन पर्व गोवर्धन पूजा के महत्व और इसकी कथा पर चर्चा करेंगे। यह दिन भगवान श्री कृष्ण और गोवर्धन पर्वत की पूजा का दिन है, जिसे अन्नकूट उत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। इस विशेष पर्व पर हम भगवान श्री कृष्ण द्वारा इंद्र के अहंकार को समाप्त करने और गोवर्धन पूजा का महत्व समझाने की अद्भुत कथा का स्मरण करेंगे। गोवर्धन पूजा का महात्म्य और कथा। गोवर्धन पूजा का आरंभ भगवान श्री कृष्ण ने ब्रजवासियों को इंद्रदेव की पूजा रोककर गोवर्धन पर्वत की पूजा करने के लिए प्रेरित करके किया था। इंद्र के क्रोधित होने पर उन्होंने मूसलधार बारिश कर दी, जिससे पूरा ब्रज जलमग्न हो गया। भगवान श्री कृष्ण ने अपनी छोटी उंगली पर गोवर्धन पर्वत को धारण कर सभी ब्रजवासियों को शरण दी और इस प्रकार इंद्र के अहंकार को नष्ट किया। यह घटना यह दर्शाती है कि सच्ची शक्ति भक्ति और सेवा में है, न कि अहंकार में। गोवर्धन पूजा की विधि और विशेषता। एक, गोबर से गोवर्धन पर्वत का प्रतीक बनाए। घर के आंगन में गोबर से गोवर्धन पर्वत का प्रतीक बनाकर पूजन करें। दो, अन्नकूट का आयोजन करें। चावल, सब्जी, मिठाई और अन्य अन्न से भगवान श्री कृष्ण को भोग अर्पित करें। तीन, पांच दीपक जलाए। गोवर्धन पूजा स्थल, तुलसी के पास, घर के मुख्य द्वार, पानी के परिंदे और लक्ष्मी पूजन स्थल पर पांच दीपक जलाए, जिससे घर में सुख शांति और समृद्धि का वास होता है। गोवर्धन पूजा के अद्भुत लाभ। गोवर्धन पूजा करने से व्यक्ति को धन, सुख और समृद्धि प्राप्त होती है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण और गोवर्धन महाराज की पूजा करने से मन की शांति मिलती है और जीवन में सभी प्रकार की समस्याओं से मुक्ति मिलती है। निष्कर्ष। दोस्तों, गोवर्धन पूजा का यह पावन दिन हमें भक्ति, प्रेम और प्रकृति के प्रति सम्मान का संदेश देता है। इस दिन की गई पूजा हमारे जीवन में सुख, समृद्धि, संतोष और आत्मिक शांति लाती है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया हमारे चैनल Bhakti Sagar को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस पावन दिन का लाभ उठा सके और गोवर्धन महाराज की कृपा से उनके जीवन में भी समृद्धि और शांति का आगमन हो। धन्यवाद।